हमारा सूरज हमें रोशनी, गर्मी और जीने के लिए तमाम सहूलतें देता है। सूरज की चारों ओर हमारा पूरा सोलर सिस्टम चक्कर लगाता है और उसकी शुरुआत होती है बुध ग्रह यानी Mercury से। और आज हम इस बुध ग्रह की बात करने वाले हैं। आज हम जानने वाले हैं कि बुध ग्रह पे जाने पर हमें कैसा महसूस होगा, वहाँ हमें सूरज कितना बड़ा दिखाई देगा, वहाँ का तापमान कैसा है, वहाँ का आसमान कैसा है, वहाँ की ज़मीन कैसी है। बुध की पूरी कहानी आज की इस वीडियो में हम जानने वाले हैं, तो शुरू से अंत तक बने रहिए इस वीडियो में। और चलिए चलते हैं Mercury की सफ़र पर। बुध ग्रह सूर्य के सबसे नज़दीक होने के साथ साथ यह सौरमंडल का सबसे छोटा प्लेनेट है। बुध ग्रह हमारे सोलर सिस्टम में मौजूद दो चाँद गैनीमीड और टाइटन से भी छोटा है। सूर्य से उसकी एवरेज दूरी पाँच करोड़ अस्सी लाख किलोमीटर है। सूर्य के इतने पास होने की वजह से उस पर सूर्य की ग्रेविटी का खिंचाव बहुत ही ज़्यादा होता है, इसीलिए बुध ग्रह अपनी दूरी पर बहुत ही धीमा घूमता है और सूर्य के चारों ओर बहुत ही तेज घूमता है, जिसकी वजह से उसके दिन उसके सालों से भी लंबे होते हैं। Mercury का एक दिन एक सौ छिहत्तर अर्थ डेज के बराबर होता है और वो सैंतालीस दशमलव छत्तीस किलोमीटर प्रति सेकंड की स्पीड से सूर्य का चक्कर लगाता है। उसका एक साल पृथ्वी के अट्ठासी डेज के बराबर है, यानी उसका एक दिन उसके दो साल जितना लंबा है। ये सोलर सिस्टम का सबसे फास्ट मूव करने वाला प्लेनेट है और उसकी ऑर्बिट सबसे छोटी है, इसीलिए बुध ग्रह के साल पूरे सौरमंडल के ग्रहों से छोटे होते हैं। बुध ग्रह के पास एक भी चाँद नहीं है और नज़दीक से देखने पर यह हमारे चाँद जैसा नजर आता है। बुध ग्रह पे उल्कापिंड के टकराने से बहुत गड्ढे पड़े हैं जो आज भी उसकी सतह पर मौजूद है। ये उस बात के सबूत है कि उसके शुरुआती दौर पर वहाँ कितनी उथल-पथल रही होगी। इनमें से कई गड्ढे तो 1000 किलोमीटर चौड़े हैं। इन गड्ढों में कई जगह ऐसी भी है कि जहाँ आज तक सूर्य की रोशनी नहीं पहुँची और वैज्ञानिक जानकारी के अनुसार वहाँ बर्फ के रूप में पानी हो सकता है। यह सोलर सिस्टम के चार रॉकी प्लेनेट में से एक है, यानी उसके पास स्थलीय सरफेस मौजूद है। बुध ग्रह जब सूर्य और पृथ्वी के बीच से गुजरता है तो उसे टेलीस्कोप से आसानी से देखा जा सकता है। यहाँ पर दिन लंबे होने की वजह से अगर एक बार सूरज निकल आया तो सूर्यास्त होने का नाम ही नहीं लेगा। दिन और रात के इतने बड़े बदलाव के कारण वहाँ के तापमान में भी बहुत बड़ा फर्क देखने को मिलता है। दिन के समय उसका तापमान चार सौ सत्ताईस डिग्री सेल्सियस होता है और रात वाले हिस्से में माइनस एक सौ तिहत्तर डिग्री सेल्सियस तक नीचा चला जाता है। इतने बड़े बदलाव के कारण वहाँ रह पाना नामुमकिन है। अगर हम बुध ग्रह पे जाना चाहें तो हमें उसके वो हिस्से में रहना होगा जो रात और दिन के बीच में हो। Mercury की ग्रेविटी तीन दशमलव सात मीटर पर सेकंड स्क्वायर है और ये पृथ्वी के केवल अड़तीस प्रतिशत ही है। इसीलिए अगर आपका वजन पृथ्वी पे 100 किलोग्राम है तो बुध पे आपका वजन केवल 38 किलोग्राम ही होगा। बुध ग्रह पे एटमॉस्फेयर नहीं है, लेकिन हाँ पतला एक्सोस्फीयर है जो ज्यादातर ऑक्सीजन, सोडियम, हाइड्रोजन, हीलियम और पोटेशियम से बना है। उसकी सतह पर कार्बन की भरमार है जो सूर्य की अपार गर्मी के कारण सतह पर सख्त होकर जम गई है। Mercury के अंदर पचासी प्रतिशत मेटालिक कोर है, जिसकी वजह से वहां पर भूकंप के बहुत बड़े-बड़े आंचके आते रहते हैं। Mercury पे कोई भी जियोलॉजिकल एक्टिविटी नहीं है, इसीलिए ये कैटेगरी वन वाली दुनिया है। उसकी रेडियस दो हज़ार चार सौ उनचास दशमलव सात किलोमीटर है और उसका मास तीन दशमलव दो सौ पंचासी गुणा दस की पावर तेईस किलोग्राम है। अगर हम Mercury की सतह पर खड़े रह के सूरज को देखेंगे तो वो हमें पृथ्वी के मुकाबले तीन गुना बड़ा दिखाई देगा और वातावरण न होने के कारण आसमान ब्लू नहीं बल्कि काला दिखाई देगा और दिन में सूर्य के अपार रोशनी में भी हमें तारे दिखाई देंगे। नासा के दो मिशनों के जरिए बुध का पता लगाया गया है। मेरिनर टेन बुध ग्रह की ओर उड़ान भरने वाला सबसे पहला स्पेसक्राफ्ट था और मैसेंजर बुध ग्रह की कक्षा में जाने वाला सबसे पहला स्पेसक्राफ्ट था। और अभी यूरोपियन space एजेंसी का बेपी कोलंबो Mercury के रास्ते में है, लेकिन हमने अभी तक Mercury की सतह पर कोई भी स्पेसक्राफ्ट को नहीं भेजा, क्योंकि सूर्य की स्ट्रॉन्ग ग्रेविटी से बचते हुए और Mercury की अपार गर्मी का सामना करते हुए उसकी सतह पर सक्सेसफुली लैंड करे ऐसा स्पेसक्राफ्ट बनाना बहुत ही मुश्किल है और इस काम में अरबों खरबों डॉलर लग जाएंगे। पृथ्वी से देखने पर Mercury की सूर्य से स्पष्ट दूरी कभी भी 28 डिग्री से अधिक नहीं होती और इसीलिए उसे केवल सूर्यास्त के बाद पश्चिमी क्षितिज के पास और सूर्योदय से पहले पूर्वी क्षितिज के पास देखा जा सकता है। तो दोस्तों, ये थी Mercury की जानकारी। इनमें से कौन सी बात आपको ज़्यादा अच्छी लगी हमें नीचे कमेंट करके ज़रूर बताएं।
अगर आज का ये वीडियो पसंद आया तो उसे एक लाइक कीजिए और अपने दोस्त या परिवार के साथ शेयर कीजिए और ऐसे ही knowledge के वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। तब तक मैं मिलता हूँ एक नए वीडियो के साथ। Okay bye.